वज्रासन। दोनों पैरों को फैलाकर बैठ जाइए। हाथ आपके शरीर के बगल में हो और आपकी हथेलियां जमीन पर हो। दाहिने पैर को घुटने से मोड़ ले, पंजों को नितंब के नीचे दबाकर बैठ जाए। इसी तरह बाएं पैर को भी घुटने से मोड़ते हुए ऐसे बैठे कि पंजे बाएं नितंब के नीचे हो। पैर का अंगूठा मिला रहेगा, एड़ी फैली रहेगी। नितंब एड़ियों के ऊपर होने चाहिए। बाएं और दाएं हाथ को दाहिने घुटने पर रखें। मेरुदंड को सीधा रखें और सामने की ओर देखते रहे या आंखें बंद रखें। प्रारंभिक स्थिति में आने के लिए दाहिनी ओर थोड़ा झुककर अपने बाएं पैर को निकालें और उसे सीधा करें। इसी तरह अपने दाहिने पैर को निकालकर उसे सीधा करें। विश्रामासन की स्थिति में विश्राम करें।
अर्ध उष्ट्रासन। सर्वप्रथम विश्रामासन में बैठ जाए। पुनः दंडासन की स्थिति में आ जाए। पैरों को मोड़ते हुए वज्रासन में बैठ जाए। घुटनों पर खड़े हो जाए। हाथों को नितंब पर इस प्रकार रखें कि अंगुलियां जमीन की ओर हो। कोहनियों एवं कंधों को समांतर रखें। अब सिर को पीछे की तरफ झुकाते हुए ग्रीवा की मांसपेशियों को खींचे। श्वास अंदर खींचे एवं धड़ को जितना संभव हो सके झुकाए। श्वास बाहर छोड़ते हुए शिथिल हो जाना चाहिए। जांघों को जमीन से लंबवत रखें। सामान्य रूप से श्वास लेते हुए इस स्थिति में 10 से 30 सेकंड तक रुके। श्वास अंदर खींचते हुए सामान्य अवस्था में वापस लौटते हुए वज्रासन में बैठ जाए। विश्रामासन में शिथिल हो जाना चाहिए।